मेरी सांसों में तू है समाया, तेरे बिन जीना मुझे नहीं आया।
Hi friends, aaj ki is video में हम कुछ इस प्रकार से शिव जी का स्टेटस वीडियो बनाने वाले हैं, जैसा कि आप वीडियो के स्टार्टिंग में देख चुके हो। तो फ्रेंड, इस वीडियो को हम Kinemaster के अंदर बनाएंगे। तो चलिए फ्रेंड, अपने Kinemaster एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। तो फ्रेंड, हम अपने Kinemaster एप्लीकेशन में आ गए हैं। अब यहाँ से आपको न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर हम 16.9 का रेशियो लेंगे। लेने के बाद यहाँ पर हमें क्रिएट पर क्लिक कर देना है। अब फ्रेंड, यहाँ पर हम सबसे पहले अपने बैकग्राउंड वीडियो को ऐड करेंगे। तो चलिए फ्रेंड, मैं यहाँ से अपने बैकग्राउंड वीडियो को ऐड कर ले रहा हूँ। ऐड करने के बाद यहाँ से हमें कट कर दे रहा हूँ और स्क्रॉल करके स्टार्टिंग पोजीशन पर आ जाना है। अब फ्रेंड्स, में अपना एक वाटर का वीडियो ऐड करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाना है और यहाँ से अपने वाटर वाले वीडियो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ से हमने अपने वीडियो को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ से हमें कट कर देना है। फ्रेंड, यहाँ पर हमें नीचे के साइड में आना है। तो यहाँ पर हमें स्प्लिट स्क्रीन में आना है और इसे हमें फुल स्क्रीन में कर लेना है। एंड यहाँ से हम बैक आएंगे तो यहाँ पर हमें और नीचे के साइड में आ जाना है। तो यहाँ पर हमें ब्लेंडिंग में आना और इसे हमें स्क्रीन कर देना है। एंड यहाँ से हम कुछ इस प्रकार से बैक आ जाएंगे। अब फ्रेंड्स, हम अपना एक स्टोन का पीएनजी फोटो ऐड करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने स्टोन वाले पीएनजी फ़ोटो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ से हमने अपने पीएनजी फ़ोटो को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ से हमें कट कर देना है और यहाँ पर इसकी ड्यूरेशन को हमें वीडियो के एंड तक कर लेना है। तो फ्रेंड, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि मैं यहाँ पर जितने फ़ोटोज़ और वीडियोज़ का यूज करूँगा उनका सबका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप वहां से जाकर आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। अब फ्रेंड, यहाँ पर इसकी साइज़ को हमें कुछ इस प्रकार से जूम कर लेना है। जूम करने के बाद लाना है यहाँ पर हमें नीचे के साइड में ऐसे करके इसे सेट कर देना है। देख सकते हो फ्रेंड, कुछ इस प्रकार से आपको सेट कर देना है। उसके बाद यहाँ से हम बैक आएंगे। अब फ्रेंड्स, में अपना एक स्टोन का पीएनजी फोटो और ऐड करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर हमें मीडिया में जाना है और यहाँ से अपने पीएनजी को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ से हमने अपने पीएनजी को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ से हमें कट कर देना है और यहाँ पर इसकी साइज़ को हमें थोड़ा सा जूम करना है और लाना है हमें कुछ इस प्रकार से ऐसे करके इसे सेट कर देना है। उसके बाद यहाँ पर इसकी ड्यूरेशन को वीडियो के एंड तक कर लेना है। अब फ्रेंड्स, में अपना एक फ्लावर का फोटो ऐड करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने फ्लावर वाले फ़ोटो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ से हमने अपने फ्लावर वाले फ़ोटो को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ से हमें कट कर देना है और इसकी साइज़ को हम कुछ इस प्रकार से छोटा करेंगे। छोटा करने के बाद लाना है हमें कुछ इस प्रकार से इस साइड में इसे ऐसे करके सेट कर देना है और यहाँ पर इसकी ड्यूरेशन को हमें वीडियो के एंड तक कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड, कुछ इस प्रकार से आपको वीडियो के एंड तक करके स्टार्टिंग पोजीशन पर आ जाना है। उसके बाद यहाँ पर कोने के साइड में थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे और इसे हमें डुप्लीकेट कर लेना है।
जो डुप्लीकेट बनाएंगे उसे निकाल लाना और इस साइड से हमें ऐसे करके सेट कर देना है। उसके बाद यहाँ से हम बैक आ जाएंगे। अब फ्रेंड्स इसमें अपना शिव जी का पीएनजी फोटो ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर हमें मीडिया में जाना है और यहाँ से अपने पीएनजी फ़ोटो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने पीएनजी फ़ोटो को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ से हमें कट कर देना है और इसके साइज़ को हम थोड़ा सा जूम करेंगे। जूम करने के बाद लाना है हमें कुछ इस प्रकार से इसे ऐसे करके सेट कर देना है। उसके बाद यहाँ पर इसकी ड्यूरेशन को हमें वीडियो के एंड तक कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड कुछ इस प्रकार से यहाँ पर आपको वीडियो के एंड तक कर लेना है। करने के बाद यहाँ से बैक आएंगे, स्टार्टिंग पोजीशन पर आ जाना है। अब फ्रेंड्स में अपना एक त्रिशूल का पीएनजी फोटो ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर हमें मीडिया में जाना है और यहाँ से अपने त्रिशूल वाला पीएनजी फोटो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपनी पीएनजी फोटो को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ से हमें कट कर देना है और यहाँ पर इसकी साइज़ को हमें कुछ इस प्रकार से जूम कर लेना है। जूम करने के बाद लाना है हमें कुछ इस प्रकार से इसे ऐसे करके थोड़ा सा और जूम कर लेना है। उसके बाद क्रॉपिंग पर जाएंगे, थोड़ा थोड़ा सा इसे हम क्रॉप कर लेंगे। क्रॉप करने के बाद यहाँ से हम बैक आएंगे और लाना हमें कुछ इस प्रकार से इसे सेट करना है। उसके बाद यहाँ पर हमें थ्री डॉट पर क्लिक करना और इसे हमें सेंड टू बैक कर देना है और यहाँ पर इसकी ड्यूरेशन को हमें वीडियो के एंड तक कर लेना है। अब फ्रेंड्स इसमें अपने मॉडल का फोटो ऐड करेंगे तो यहाँ पर आप चाहो तो अपना फोटो भी ऐड कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड उसके लिए लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने फ़ोटो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने फ़ोटो को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ से हमें कट कर देना है। उसके बाद यहाँ पर हमें आ जाना है क्रॉपिंग में। तो इस फ़ोटो को थोड़ा सा हम क्रॉप कर लेंगे कुछ इस प्रकार से। क्रॉप करने के बाद यहाँ से हम बैक आएंगे तो यहाँ पर हमें नीचे के साइड में आना है। तो यहाँ पर इसके हमें मैजिक रिमूवर को ऑन कर देना है तो इसके फ़ोटो का हमारा बैकग्राउंड है जो हट जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे फ़ोटो को बैकग्राउंड हट चुका है। अब इसकी ड्यूरेशन को यहाँ पर हमें वीडियो के एंड तक कर लेना है। तो चलिए फ्रेंड इसे हम वीडियो के एंड तक कर लेते हैं। करने के बाद यहाँ पर हमें स्टार्टिंग पोजीशन पर आ जाना है। उसके बाद इस फोटो को सिलेक्ट करेंगे, थोड़ा सा इसकी साइज़ को हम थोड़ा सा जूम करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हमें थ्री डॉट पर क्लिक करना और इसे हमें सेंड टू बैक कर देना है एंड इसे हमें अच्छे से एडजस्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर हमें आ जाना है ऊपर के साइड में इन एनिमेशन में और इसे हमें स्लाइड राइट करके कुछ इस प्रकार से दे देना है। देने के बाद यहाँ से हम बैक आ जाएंगे। अब फ्रेंड्स में अपना एक टेम्पलेट वीडियो ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ से हमें कट कर देना है और यहाँ पर नीचे के साइड में आना है तो यहाँ पर हमें स्प्लिट स्क्रीन में जाना है और इसे हमें फुल स्क्रीन में कर देना है।
एंड यहाँ से बैक आएंगे तो यहाँ पर हमें और नीचे के साइड में आना है। तो यहाँ पर हमें ब्लेंडिंग में आएंगे और इसे हमें स्क्रीन कर देना है। एंड यहाँ से हम कुछ इस प्रकार से बैक आ जाएंगे। तो फ्रेंड हमारा वीडियो कम्प्लीटली बनकर तैयार हो चुका है। अब इसमें सॉन्ग आप अपने हिसाब से लगा सकते हो। तो सॉन्ग लगाने के लिए इस ऑडियो के सेक्शन में जाना है, यहीं से आप ऐड कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड आपको वीडियो को थोड़ा सा प्ले कर कर दिखाते हैं। तो देख सकते हो फ्रेंड हमारा वीडियो कुछ इस प्रकार से बनकर तैयार हुआ है। अब इसे अपने फ़ोन में सेव करने के लिए यहाँ पर आपको ऊपर के साइड में इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्वालिटी अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो और सेव एज वीडियो पर क्लिक कर देना।